तो आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कीवर्ड इन सी के बारे में कि हमारे C language में कौन-कौन से कीवर्ड बताए गए हैं, कौन-कौन से कीवर्ड्स होते हैं जिनका हम यूज केवल अपने फंक्शन में फंक्शनैलिटी क्रिएट करने के लिए यूज करेंगे, ना कि इसका यूज हम वेरिएबल के नेम डिक्लेरेशन में करेंगे। तो कौन-कौन से कीवर्ड होते हैं और कीवर्ड क्या होते हैं इनके बारे में जानते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं दोस्तों, what is keyword in C. Full explanation मैंने इसलिए लिखा है क्योंकि मैं इसके बारे में ए टू जेड जानकारी दूंगा कि कीवर्ड क्या होता है, कौन-कौन से कीवर्ड हैं और कौन-कौन से कीवर्ड का यूज आप नहीं कर सकते हैं वेरिएबल के डिक्लेरेशन में। तो दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं, a keyword is a reserve word, you can not use it as a variable names और constant names because its meaning is already defined in the compiler. यानी कि हमारे जो कीवर्ड हैं वो रिजर्व या फिक्स्ड वर्ड होते हैं जिनका यूज केवल हम यूज कर सकते हैं क्योंकि इनका मीनिंग कंपाइलर को पहले से ही बताई जा चुकी है with the using of library. जो हमारी सी की लाइब्रेरी है उसमें कुछ ऐसे, अ, कीवर्ड हैं, कुछ ऐसे नाम हैं जिनके मतलब पहले से ही डिफाइन किए गए हैं कि अगर इस, अ, इस कीवर्ड का यूज होता है तो ये, ये टास्क पूरा होने लगे। हमारा कंपाइलर पहले से ही उसको पता है कि कौन-कौन से कीवर्ड का क्या-क्या मतलब है। तो इनका यूज ना तो हम वेरिएबल के नेम में कर सकते हैं, ना ही कांस्टेंट नेम में, ना ही फंक्शन के नेम को डिफाइन करने में हम, अ, किसी कीवर्ड का यूज कर सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ example के तौर पर हमारा कीवर्ड है एक इंट, लॉन्ग, do, ये हमारे कीवर्ड्स हैं। तो there are 32 keywords in C language. हमारी C language हमें 32 इंपॉर्टेंट कीवर्ड प्रोवाइड करती है हमें अपने कोड को लिखने में, हमें अपनी प्रोग्रामिंग को करने में। तो यहाँ 32 कीवर्ड्स कौन-कौन से, तो चलिए इसके ऊपर भी डिस्कस कर लेते हैं। तो सबसे पहला कीवर्ड है ऑटो, इसके बाद एक्सटर्न। तो ऑटो का यूज जैसे कि आप सिंपल प्रोग्राम में करते हैं, विदाउट, अ, प्रोग्राम जो भी सिचुएशन होती है, जो भी प्रोग्राम का एग्जीक्यूशन होता है, जिस स्टेप में होता है वो ऑटो होता है। ये बाय डिफ़ॉल्ट होता है, स्टोरेज क्लास कहलाती है। स्टोरेज क्लास जब आप नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे सी की क्लास के बारे में तो वहाँ आपको जानकारी मिलेगी ऑटो के बारे में। इसके बाद एक्सटर्न, स्टैटिक, वॉइड, रजिस्टर्स, ये हमारी स्टोरेज क्लास होती हैं सी में। इसके बाद case, cost, enum, union, structure. इसके बाद जो ये रेड कलर में मैंने हाईलाइट किया हुआ है ये हमारे क्या है, डेटा टाइप इन सी है। इंट यानी इंटीजर टाइप की वैल्यू, इसके बाद कैर यानी कैरेक्टर टाइप की वैल्यू, कोई भी कैरेक्टर। इसके बाद डबल, फ्लोट, फ्लोट यानी दशमलव पॉइंट यानी डेसिमल वैल्यू को आप इसमें स्टोर कर सकते हैं लॉन्ग। इसके बाद जो हमारी, अ, ये ग्रीन कलर से मैंने हाईलाइट किया है, ये हमारी क्या होती हैं, हमारी रोल स्टेटमेंट की if else statement में आती हैं। तो इफ़, इसके बाद else, switch, break, continue, default, go to, ये भी हमारे क्या है, कीवर्ड है। इसके बाद दोस्तों जो मैंने ब्लैक कलर से लिखे हैं, ये हमारे लूपिंग कॉन्सेप्ट में आते हैं। हमारे जो लूप होते हैं C language में यूज होते हैं, उसमें do, while and for loop, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट लूप है, ये हैं। इसके बाद दोस्तों हमारे जो अन्य, अ, keywords हैं, sort, signed, size of, type of, इसके बाद अनसाइंड एंड वॉलाटाइल, ये हमारे 32 keywords हैं जिनका यूज हम केवल यूज कर सकते हैं। इसका यूज हम वेरिएबल के नेम डिक्लेरेशन में नहीं कर सकते हैं, इनका यूज हम, अ, फंक्शन नेम के रूप में नहीं कर सकते हैं, इनका यूज हम कांस्टेंट नेम के रूप में नहीं कर सकते हैं। इसमें मैं नोट्स भी आपको करा दूं कि बहुत इंपॉर्टेंट है notes. We can not use keyword in our personal work, यानी कि ना तो हम इसका पर्सनल यूज नहीं कर सकते, यानी पर्सनल काम में जैसे हम यूजर डिफाइन फंक्शन में आ, जो है किसी कीवर्ड का यूज करें तो नहीं कर सकते, क्योंकि इनकी मीनिंग पहले से ही लाइब्रेरी में स्टोर की गई है। हमारी जो फा-, हेडर फाइल होती है उसमें पहले से ही लिखा जा चुका है कि हमारे कौन से कीवर्ड का क्या मतलब है। तो I really hope, आ, दोस्तों कि आपको कीवर्ड के बारे में कुछ एक अच्छी इन्फॉर्मेटिव इन्फॉर्मेशन मिली होगी आपको कीवर्ड के बारे में। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक एंड शेयर करें। अगर कुछ कमी रह गई हो तो प्लीज़ कमेंट करें। आपके कमेंट मेरे लिए मोटिवेशन और गाइडेंस दोनों की तरह काम करते हैं, दोनों के रूप में काम करते हैं। तो प्लीज़ मुझे अपना मोटिवेशन एंड गाइडेंस प्रोवाइड करें। Thank you so much.